राज्य की उत्पत्ति के संदर्भ में हॉब्स के सामाजिक समझौता सिद्धांत के पश्चात हम जॉन लॉक के सामाजिक समझौता सिद्धांत का अध्ययन करने जा रहे हैं। जॉन लॉक, जिनका जन्म 1632 ईस्वी में इंग्लैंड में हुआ था। लॉक जब केवल 10 वर्ष के थे तभी इंग्लैंड में राज्य पक्ष और संसदीय पक्ष के बीच गृह युद्ध प्रारंभ हो गया था, जो लगभग आठ वर्ष तक चलता रहा। जॉन लॉक ने इंग्लैंड में गौरवपूर्ण रक्तहीन क्रांति का समय भी देखा था। जॉन लॉक ने अनेक प्रसिद्ध पुस्तकें लिखी, जिनमें जो प्रसिद्ध पुस्तक है वो है शासन पर दो लेख। आज हम जॉन लॉक के सामाजिक समझौता सिद्धांत पर चर्चा करेंगे। जिस तरह हॉब्स के सामाजिक समझौता सिद्धांत के अंतर्गत सबसे पहले हमने मानव स्वभाव और प्राकृतिक अवस्था का अध्ययन किया था, तो जब हम जॉन लॉक के विचारों का अध्ययन करते हैं तो जॉन लॉक के सामाजिक समझौता सिद्धांत में भी लॉक ने सबसे पहले हमें बताया कि मानव का स्वभाव कैसा है। उसके बाद उसने प्राकृतिक अवस्था का वर्णन किया है और प्राकृतिक अवस्था के पश्चात सामाजिक समझौता सिद्धांत के द्वारा राज्य की उत्पत्ति कैसे हुई उसके बारे में विस्तार से बताया है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि मानव स्वभाव के बारे में लॉक ने क्या बताया है। देखिए, जब हम हॉब्स के सामाजिक समझौता सिद्धांत पर चर्चा कर रहे थे, उनके विचारों का अध्ययन कर रहे थे, तो हॉब्स ने मनुष्य को स्वार्थी, पाशविक और पतित माना है। या हम कह सकते हैं कि हॉब्स ने मनुष्य को एक स्वार्थी प्राणी माना है, डरपोक माना है और यह माना है कि मनुष्य केवल अपने हितों की पूर्ति करता है और वह केवल एक स्वार्थी प्राणी है। लेकिन जब हम लॉक के राजनीतिक विचारों का अध्ययन करते हैं तो लॉक ने भी इंग्लैंड में दुखपूर्ण दिनों को देखा था, उसने भी बहुत सारी तकलीफों को सहन किया था, लेकिन उसके हृदय में मनुष्यों की स्वाभाविक अच्छाई, दया आदि गुणों से वो प्रभावित था। क्योंकि वो मनुष्य के अच्छाई और उसके गुणों से प्रभावित था, तो हॉब्स का मानना था कि मनुष्य स्वभाव से एक सामाजिक प्राणी है जो पारस्परिक सहयोग, प्रेम, दया और सद्भावना के आधार पर दूसरे व्यक्तियों के साथ संबंध रखते हुए अपना जीवन व्यतीत करता है। देखिए, जहाँ हॉब्स मनुष्य को केवल स्वार्थी और डरपोक प्राणी मानता है, उसे एक झगड़ालू प्राणी मानता है। हॉब्स का मानना था कि मनुष्य परस्पर उनमें संघर्ष रहता है, लेकिन लॉक ने मनुष्य की केवल अच्छाइयों को देखा है। लॉक मानता है कि मनुष्यों के अंदर सहयोग, प्रेम, दया और सद्भावना आदि के गुण पाए जाते हैं। अब क्योंकि जो लॉक का मनुष्य है वो परस्पर सह प्रेम और सहयोग से रह रहा है, क्योंकि सहयोग, प्रेम, दया, सद्भावना आदि गुण उसके अंदर विद्यमान है, तो लॉक का मनुष्य प्रेम, सहानुभूति, सहयोग और दया से पूर्ण प्राणी है, इसलिए उसकी प्राकृतिक अवस्था प्रत्येक की प्रत्येक के साथ संघर्ष की अवस्था न होकर वो अवस्था शांति, सहयोग, समानता और स्वतंत्रता की अवस्था है। लॉक ने अपनी पुस्तक में लिखा है कि यद्यपि प्राकृतिक अवस्था स्वतंत्रता की अवस्था है, तथापि यह स्वेच्छाचारिता की अवस्था नहीं है। यद्यपि इस अवस्था में मनुष्यों को अपने व्यक्तित्व या संपत्ति के प्रयोग की अमर्यादित स्वतंत्रता है, पर उसे तब तक अपने को नष्ट करने की स्वतंत्रता नहीं है जब तक कि ऐसा करने की आवश्यकता जीवन बनाए रखने के अतिरिक्त किसी अन्य उद्देश्यों से न हो। यानी कि हॉब्स का मनुष्य स्वार्थी और झगड़ालू है तो उसकी प्राकृतिक अवस्था प्रत्येक की प्रत्येक के साथ संघर्ष की अवस्था थी, लेकिन लॉक का मनुष्य प्रेम और सहयोग के साथ रह रहा है तो उसकी अवस्था प्रत्येक की प्रत्येक के साथ संघर्ष की अवस्था न होकर शांति, सहयोग, समानता और स्वतंत्रता की अवस्था थी। लॉक यहाँ तक कहते हैं कि प्राकृतिक अवस्था में मनुष्यों को अधिकार भी प्राप्त थे। लॉक तीन प्रकार के अधिकारों का उल्लेख करते हैं। ये अधिकार थे जीवन का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार और संपत्ति का अधिकार। लॉक प्राकृतिक अवस्था में व्यक्तियों को समान मानता है, पर उसका विचार है कि यह समानता अधिकारों की समानता थी, शक्ति की नहीं। देखिए, जो लॉक की प्राकृतिक अवस्था थी, लॉक मानता था कि उसमें व्यवस्था भी थी। लॉक के अनुसार यह व्यवस्था विवेक के द्वारा स्थापित थी। मनुष्य किसी को भी दूसरे के जीवन, स्वास्थ्य, स्वतंत्रता तथा संपत्ति को हानि नहीं पहुंचाते थे। लोक का मानना था कि मनुष्यों को दूसरों के अधिकारों पर आक्रमण करने और हानि पहुँचाने से रोका जाना चाहिए। सबको उस प्राकृतिक अवस्था को मानना चाहिए जो शांति और संपूर्ण मानवता की सुरक्षा चाहती है। तो इस प्रकार लॉक की प्राकृतिक अवस्था विवेक पर आधारित प्राकृतिक अवस्था थी। यह इस नियम पर आधारित थी कि तुम दूसरों के प्रति वही बर्ताव करो जिसकी तुम दूसरों से अपने प्रति आशा करते हो। तो इस तरह जब हम लॉक की प्राकृतिक अवस्था का अध्ययन करते हैं तो ऐसा प्रतीत होता है कि जो प्राकृतिक अवस्था है वह एक प्रकार एक प्रकार की स्वर्णिम अवस्था थी, स्वर्ग के समान सुंदर अवस्था थी जिसमें प्रत्येक व्यक्ति सुखी था, क्योंकि न तो उनमें आपसी संघर्ष था, न उनमें किसी प्रकार के अधिकारों का अतिक्रमण था। प्रत्येक व्यक्ति का जीवन सुरक्षित था, प्रत्येक व्यक्ति की संपत्ति सुरक्षित थी और वह इस अवस्था में पूर्ण रूप से सुखी था। जब व्यक्ति अपनी प्राकृतिक अवस्था में सुखी था तो ऐसे क्या कारण थे कि मनुष्यों ने प्राकृतिक अवस्था का अंत कर सामाजिक समझौते के द्वारा राज्य की स्थापना की। तो इस संदर्भ में लॉक कहता है कि जो प्राकृतिक अवस्था थी वो एक आदर्श अवस्था थी, किंतु यह व्यवहारिक नहीं थी और इसमें हम किसी भी प्रकार की स्थायी होने की गारंटी नहीं दे सकते थे। क्यों नहीं दे सकते थे? क्योंकि प्राकृतिक अवस्था में मनुष्यों को कुछ असुविधाएँ थी, कुछ कमियाँ थी प्राकृतिक अवस्था में। प्राकृतिक अवस्था में जो सबसे पहली कमी थी वो यह थी कि इसमें कोई सुनिश्चित और सर्वमान्य नियम नहीं थे जिसके आधार पर उचित अनुचित का निर्णय हो सके। देखिए, प्राकृतिक अवस्था में व्यक्ति का जीवन और संपत्ति सुरक्षित थी, यह विवेक पर आधारित अवस्था थी, लेकिन ऐसी किसी भी प्रकार की सत्ता या नियम नहीं थे जो यह कह सके कि यह कार्य सही है या उचित है या फिर अनुचित है। यानी कि उसमें जो दूसरी बड़ी कमी थी वो यह थी कि कोई निष्पक्ष निर्णायक नहीं था जो बता सके कि व्यक्ति के द्वारा किया जाने वाला कार्य वास्तव में सही है या गलत है। और जो तीसरी बड़ी कमी थी वो यह थी कि निर्णयों को कार्यान्वित कर सकने वाली शक्ति का अभाव था और ऐसी दशा में निर्णय कार्यान्वित होने से रह जाते थे।
तो ये जो प्रमुख तीन असुविधाएँ थी, क्या थी? यानी कि कानून निर्माण वाली सत्ता नहीं थी, उन कानूनों को लागू करने वाला कोई सत्ता नहीं था, और लास्ट में क्या सही है क्या गलत है इस पर निर्णय देने वाली भी कोई शक्ति नहीं थी। तो इन असुविधाओं के कारण व्यक्ति प्राकृतिक अवस्था का त्याग कर समझौते के आधार पर राज्य संस्था की उत्पत्ति करते हैं। और जब हम लॉक के सामाजिक समझौता सिद्धांत का अध्ययन करते हैं तो ऐसा प्रतीत होता है कि लोग यह मानकर चलते हैं कि मनुष्यों ने दो प्रकार के समझौते किए हैं, लेकिन लॉक ने कहीं स्पष्ट रूप से ऐसा उल्लेख नहीं किया है कि मनुष्य दो प्रकार के समझौते करता है। लेकिन उसके राजनीतिक विचारों में यह स्पष्ट है कि पहले समझौते द्वारा प्राकृतिक अवस्था का अंत कर समाज की स्थापना की गई। लोग यह मानते हैं कि प्राकृतिक अवस्था में क्योंकि कुछ असुविधाएँ और कमियाँ थी, तो इन कमियों को दूर करने के लिए मनुष्य एक जगह इकट्ठे हुए। वो मनुष्य जो प्राकृतिक अवस्था में रहते थे, वो मनुष्य एक जगह इकट्ठे होकर सबसे पहले उन्होंने क्या किया, प्राकृतिक अवस्था का अंत कर समाज की स्थापना की। तो हम यह मानकर चलते हैं कि दो प्रकार के समझौते हुए। पहले समझौते के द्वारा प्राकृतिक अवस्था का अंत कर समाज की स्थापना की गई। पहले समझौते द्वारा मनुष्य यह निश्चित करते हैं कि वे अपने संबंध में व्यवस्था करने का अधिकार समाज को देते हैं। परिणाम स्वरूप अब उस कानून के निर्माण का अधिकार समाज को होगा जिन्हें वह मनुष्य के व्यक्तिगत और सामाजिक हित के लिए उपयोगी समझेगा। तो पहले समझौते के द्वारा मनुष्यों के द्वारा समाज का निर्माण किया गया, और जब समाज का निर्माण हो जाता है तो फिर वो दूसरा समझौता करता है जो समाज के मनुष्य मिलकर शासक से करते हैं, यानी कि उस व्यक्ति से या व्यक्ति या व्यक्ति समूह से करते हैं जिसको वो शासन करने की शक्तियां सौंपते हैं, जिसके द्वारा राज्य की उत्पत्ति होती है। यह समझौता एक प्रकार के शासक और शासितों के मध्य होता है, जिससे समाज के द्वारा शासक को कानून बनाने, उसकी व्याख्या करने और उन्हें मनवाने का अधिकार दिया जाता है। लॉक का जो सामाजिक समझौता है वो शासक को अमर्यादित शक्तियां प्रदान नहीं करता, उसकी शक्तियों पर भी प्रतिबंध लगाता है।
क्योंकि जो लॉक का सामाजिक समझौता है तो लॉक के जो मनुष्य हैं वो अपने प्राकृतिक अवस्था की असुविधाओं को दूर करने के लिए राज्य की उत्पत्ति करते हैं। तो लॉक का कथन है कि व्यक्ति अपनी संपत्ति की रक्षा के लिए राजनीतिक समाज में प्रवेश करता है, अपने अधिकारों की रक्षा के लिए राजनीतिक समाज में प्रवेश करता है तो राज्य का दायित्व है कि वो मनुष्य की जीवन की रक्षा करे, मनुष्य की संपत्ति की रक्षा करे और समाज में व्यवस्था बनाए रखे। तो इस प्रकार सरकार व्यक्तियों के जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति की रक्षा की गारंटी ले। और यदि कोई प्रभु सत्ताधारी समझौते की शर्तों का उल्लंघन करता है, अर्थात जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति की रक्षा नहीं करता, तो लोग उन्हें एक तरह से क्रांति के लिए भी कहते हैं। लोग का मानना है कि यदि मान लीजिए कि जो प्रभु सत्ताधारी है वो मनुष्य के जीवन, संपत्ति और स्वतंत्रता की रक्षा नहीं करता तो व्यक्ति को अधिकार है कि उससे राजशक्ति छीन ले और वो दूसरे व्यक्ति या व्यक्ति समूह को प्रदान कर दे। तो ये था लॉक का सामाजिक समझौता सिद्धांत, जिसकी कुछ प्रमुख विशेषताएँ हमें दृष्टिगोचर होती हैं। पहली तो यह है कि समझौते दो प्रकार के हैं। पहले समझौते के द्वारा राजनीतिक समाज की स्थापना की गई और दूसरे समझौता वो था जो शासक और शासितों के मध्य किया गया। इस समझौते के परिणाम स्वरूप नागरिकों के द्वारा अपनी प्राकृतिक अवस्था के अधिकारों का त्याग कर दिया जाता है, लेकिन इस शर्त पर किया जाता है कि राज्य उन अधिकारों की रक्षा करेगा और समझौते के द्वारा <coughs> सॉरी राज्य संस्था का निर्माण होता है। लॉक के सिद्धांत में जो शासक है वो भी समझौते का ही एक पक्ष है। देखिए, जब हम हॉब्स के सामाजिक समझौते का अध्ययन करते हैं तो हॉब्स में जनता के पास कोई अधिकार नहीं रह जाता। हॉब्स में जो मानव है वो अपने ऊपर शासन करने की संपूर्ण शक्तियाँ राज्य को प्रदान कर देता है, संप्रभुता को प्रदान कर देता है। लेकिन यहाँ यद्यपि समझौता शासक और शासितों के मध्य होता है, लेकिन जो शासक है उसको कुछ शर्तों के आधार पर ही शासन करने की शक्तियाँ सौंपी गई हैं। वो एक तरह से लॉक है, वो निरंकुश सत्ता का समर्थन नहीं करता। धन्यवाद।